स्वामी जी, मंचपरासीन आदरनिय डॉक्टर वेद परताब वैदिक जी, मेरे बड़े भाई सरीखे श्री देविंद्र शर्मा जी, अजय भाई, मेरे बड़े भाई सरीखे श्री ओपी श्रिवास्तव जी, श्रीमति रेनु श्रिवास्तव जी, अन्ने सभी सम्मालनी अति स्वामी जी का जैसा निर्देश है मैं आपसे 15 मिनट में कुछ बातें कहना चाहता हूँ कुछ बिंदू आपके बीच पे रखना चाहता हूँ स्वदेशी से स्वावलंबी भारत ये बात हमें आजादी के 60 साल के बाद कहने की क्या जरूरत है क्योंकि ये बात तो लोकमान नितिलक आजादी के पहले कहा करते थे लोकमान नितिलक सन 1905 में यही बात पर जगे जगे वर्कशोप, सेमिनार, सिंपोजियम्स किया करते थे स्वदेशी से स्वावलंबी भारत 1905 से 1911 तक सेक्णों बार उन्होंने इस विशे पर परिजर्चा आयोजित की हुए इसी तरह से 1905 से 1911 के बीच में लाला लाजपत राय स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे इसी तरह से कलकत्ता के और पूरे बंगाल और भारत के एक बहुत बड़े क्रांतवीर अर्विंदो घोश स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे हमारे देश के आज़ादी के एक बहुत बड़े नायक महात्मा गांदी आज़ादी के पूरे समय में माने आजादी के आंदुलन के पूरे समय में स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे तो स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात करने वाले आजादी के पहले के नेता थे अब आज़ादी के साथ साल के बाद हमको स्वदेशी से स्वावलंभी भारत की बात क्यों करनी पड़ रही है क्या हमारी मजबूरी है क्या हमारी तकलीफ है हमारा दुख क्या है हमारा दर्द क्या है हमारी पीडा क्या है क्यों हमें यही बात कहनी पड़ रही है जो कभी गांदी जी को कहनी पड़ी लाला लाच्पतराय को कहनी पड़ी विपिन चंदरपाल को कहनी पड़ी लोकमान इटिलक को कहनी पड़ी वही बात आज क्यों कहनी पड़ रही है अब तो आजादी आ गई है अब तो अंग्रेज चले गए, अब तो East India Company भी नहीं है इस देश में, तब तो हम अंग्रेजों के गुलाम थे, East India Company के गुलाम थे, इसलिए हम स्वधेशी की बात करते थे, अब आज़ादी के साथ साल के बाद फिर स्वधेशी की बात क्यों करनी पड़ रही है, ये गंभीर प्रश्ण है, और वो प्रश्ण में आपके सामने खोलना चाहता हूँ, बात ऐसी है, कि हमारे देश में 15 अगस्ट 1947 को सत्ता हस्तांतरित तो हो गई, आज़ादी नहीं आई, स्वतंतरता नहीं आई इस देश में, 15 अगस्ट 1947 को गोरे अंग्रेजों से काले अंग्रेजों क सत्ता का हस्तांतरन हो गया, स्वतंतरता नहीं आई, आज़ादी नहीं आई, क्योंकि स्वतंतरता का मतलब है अपने तंतर में जीना, आज़ादी का मतलब है अपनी व्यवस्थाओं में जीना, स्वदेश माने अपने देश की व्यवस्थाओं में जीना, अपने तंतर की व अपना हो जिस संसत से कानून पारित होते हैं वो संसत अंग्रेजों की बनाई हुई है वो अपनी कहा है यह गोल गुंबद जो शून जैसा है यह तो अंग्रेजों का बनाया हुआ धाचा है 1927 में जिसको मात्मा गांदी ने बहुत कड़े शब्दों में कहा था कि बंब लग तो गांदी जी से किसी ने कहा कि बापू आप तो अहिंसा वाले आदमी है और आप कहरें इसको उड़ा दो तो उनका गुलामी के प्रतीकों को समाल कर नहीं रखा जाता कोई देश दुनिया में ऐसा नहीं है जो अपनी गुलामी के दौर के प्रतीकों को साज कर समार कर धो कर और पौँच कर रखता हूं हमने रखा हुआ है हमारे तंतर जो संसद हमने बनाई है गर्भांगे से हैं जिसको आम संसद यह लोगतंतर कहते हैं यह तो अंग्रेंजों का सिस्टम है पूरा को आजादी आई नहीं है, स्वतंत्रता मिली नहीं है बस इतनी ही स्वतंत्रता और आजादी है जो मैं आपसे कह रहा था कि पहले गोरे अंग्रेजों का साशन चलता था, अब काले अंग्रेजों का साशन चलता है व्यवस्थान सबकी सब वही हैं, कानून सबके सब वही हैं, नीतिया सबकी सब वही हैं, सबकुछ अंग्रेजों के जमाने का आज भी चल रहा है इस देश में, इसलिए हमको आज भारत स्वाविमान की तरफ से स्वदेशी की बात फिर करनी पड़ रही है, क्योंकि सबकुछ अधूरा है, 15 अगस्त 1947 के बाद, मैं आपको बहुत दुख के साथ एक बताना चाहता हूँ, अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाया, और भारत जैसे 50 देशों को गुलाम बनाया, उन में से कुछ देश हैं, जैसे कनाड़ा है, औस्ट्रेलिया है, न्यूजिलेंड है, ये एक गुरूप के देश है, भारत है, पाकिस्तान है, बंगला देश है, ये दूसरे गुरूप के देश है, मारिशष है, श्रीलंका, ये तीसरे गुरूप के देश है, ये गुरूपिंग किस तरह की है, अंग्रेजों ने तीन तरह के देश गुलाम बना के रखे थे, ए इनकी काटेगरी थी self-governing colonies माने वो देश कुछ-कुछ अपने हित के कानून खुद भी बना सकते थे लेकिन ज्यादा कानून अंग्रेज बनाते थे दूसरे ग्रूप में श्री लंका मौरिशस जैसे देश थे जिनको crown colonies कहा जाता था उस जमाने crown colonies में श्री लंका था मौरिशस था ये सूरी नाम वगएरा ये देश थे और तीसरा था depending colonies उनमें भारत पाकिस्तान वगएरा वगएरा थे depending colonies सबसे खराब गुलामी का धाचा था सबसे खराब गुलामी का उसमें क्या होता था कि आपको अपने हातों अपने देश के लिए अपनी व्यवस्थाओं के लिए कुछ भी करने का अधिकार ही नहीं है सब कुछ अंग्रेजों के पास है आप तो उनके पूरे dependent है तो वो हम dependent अंग्रेजों के हो गए क्योंकि हमारे यह गुलामी आ गई और वो हमारी कुछ छोटी बोटी गलतियों से आ गई इस्ट इंडिया कंपनी हां व्यापार करने के लिए गुज गई एक राजा था जहांगीर उसने आगा न देखा न पीछा लाइसेंस दे दिया व्यापार करने का जैसे आजकल हमारे नेता विदेशी कंपनियों को व्यापार करने के लाइसेंस दे देते हैं थोड़े से पूंजी के लालच में, कि विदेशी पूंजी आएगी, थोड़ी विदेशी पूंजी आएगी, इन मुर्ख नेताओं को ये नहीं मालूम है, कि बाहर के बोतल के दिये हुए खून से कोई मरीज जिन्वा नहीं बचता, अगर किसी व्यक्ति का खून बनना बंद हो जाए, अगर किसी देश में पूंजी का उत्पादन होना बंद हो जाए, तो बाहर की पूंजी लाकर किसी देश का विकास नहीं हो सकता, जैसे किसी मरीज के शरीर में खून बनना बंद हो जाए, तो बोतल का खून चड़ा कर कितने दिन जिन्दा रखेंगे आप उस मरीज को, आखिर उसको आज नहीं तो कल अपना खून बनाना ही पड़ेगा, तब ही वो जिन्दा रहेगा, वैसे ही पूंजी की जरूरत है, तो पूंजी उत्पादन का तरीका बनाना पड़ेगा, न कि ये कि हम भीक मांग के हमेशा पूंजी लाएंगे, तो विदेशी पूंजी पर आधारित ये देश बनाने के चक्कर में सारे दरवाजे खोल दिये, आजादी मिलने के 50 साल भी पूरे नहीं हुए, सारे दरवाजे फिर खुल गए, फिर से विदेशी कंपनियों का स्वागत है, लिबरलाइजेशन है, प्राइटाइजेशन है, हजारों हजारों कंपनियों को बुलाया जा रहा है, हर एक छेत्र में उनको व्यापार करने का लाइसेंस दिया जा रहा है, जिन जिन छेत्रों में हम व्यापा चीज के लिए लिए अंडर वीएर बनयान बेचने के लिए विदेशी कंपनिया क्रीमंब्र लिपिस्टिक बेचने के लिए साधेरंसी च्छोटी-च्छोटी चीजों से लेकर सर बड़ी चीज तक सब कुछ विदेशी भीचैंगे इस नहें करिये बस थोड़ा सा हमको पूजी निवेश्वी जो जरूरत है उसमें पूर्ती होती रहे थोड़ा टेक्स मिलता रहे और नेताओं को वाइंडिंग अप चार्जिस मिलते रहे रिश्वत मिलती रहे घूस मिलती रहे हर विदेशी कंपनी के लिए दरवाजा खुला है ऐसा लगता है कि भारत कोई खेराती धरमशाला हो गया है जिसमें हर एक के लिए दरवाजा खुला है सबको बुलने आने की खुली चूट है अभी थोड़े दिन पहले हम जिनको भगा रहे थे भारत छोड़ो अब उनको बुला रहे हैं वापस आओ 1942 में महात्मा गांधी का नारा था इस देश में करांतिकारियों का नारा था कुट इंडिया छोड़ो भारत अब हमारे देश के प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्रियों का नारा है निट इंडिया वापस आओ K.N.I.T. फिर जुड़ जाओ हमारे देश से तो इतनी बेशर्म हमारे देश में नेतागिरी आई है क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि ये गोरे अंग्रेजों की जगे काले अंग्रेजों ने ले ली है दिल दिमाग उनका वैसे ही चलता है जैसे अंग्रेजों का चलता था आज हमारा देश दुरभागी से पूरा का पूरा खत्रे में हैं क्योंकि ऐसे नेता देश में कुरसी पर काबिज हैं जो हर छेत्र में विदेशी कमपनियों को बुला रहे हैं उन्होंने इतिहास सबक नहीं सीखा है कि एक गलती जहांगीर ने की थी जिसकी सजा पूरे देश ने 200 साल भुगती थी अब लग रहा है कि जहांगीर ही जहांगीर पैदा हो गए है मुझे तो कई बार ये व्यंग में कहने को मन करता है जहांगीर मरा नहीं है उसी की आत्मा हमारे देश के निताओं में प्रवेश कर गई है जो देखो विदेशी कमपनी को लाने के लिए विदेश या रहा है लाल कालिन बिछा कर उनका स्वागत कर रहा है हमारा देश ऐसा हो गया अब विदेशी कमपनिया घुज गई हजारों हजारों की संख्या में घुज गई इन कमपनियों ने जिन्दगी के हर छेतर पर कबजा कर लिया सबेरे आप सोकर उठें तो आपका टूथपेस्क बातरूम में जाएं तो शेविंग किट्स फिर नहाएं तो उसके बाद साबून फिर कपड़ा धोएं तो उसके साबून फिर बाहर निकलें तो कपड़े पहनें जूते पहनें चपल पहनें क्रीम पाउडर लिपिस्टिक इस्तेमाल करें सब कुछ विदेशी सबेरे सशामत राप को सोने जाएं तो मच्छर भगाने वाली अगरवत्ती भी विदेशी और जिस मच्छर दानी में सोएं वो मच्छर दानी विदेशी जिस विस्तर पे सोएं उसका गद्दा विदेशी गद्दे के ऊपर चादर विदेशी सब कुछ विदेशी हो गया पचास साल पहले तक इस देश में स्वदेशी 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 मंट्र हुआ करता था आज इस देश के नेताओं ने विदेशी सब बना दिया तो आजादी के 60-62 साल में हर छेतर में विदेशी करना जब हो रहा हो तब स्वदेशी की बात करनी ही पड़ेगी और आजादी के 60-62 सालों में जब हर छेतर में परावलंबन बढ़ रहा हो तो अब हमें फिर स्वावलंबन की बात करनी ही पड़ेगी इसलिए स्वदेशी से स्वावलंबन की बात आजा मैं करनी पड़ गई मैं आपको बहुत खराब बात कहना चाहता हूँ लेकिन वो आपको जानना जरूरी है एक सच के रूप में हमारे देश में आजादी जब आने के लिए आंदोलन चल रहा था तो नेताओं के दो वर्ग थे एक वर्ग था नेताओं का जो ये कहता था संपूर्ण आजादी चाहिए और अपनी शर्तों पर चाहिए क्योंकि कोई भी देश दूसरे देश को गुलाम बनाए ये उसके संव्यदानी का धिकार का हननन है किसी भी देश को गुलाम बनाना, किसी भी सब्विता में, किसी भी संस्कृती में, किसी भी समय में, पर्मिसिबल नहीं है, उसकी अनुमती नहीं है तो एक वर्ग था देश में नेताओं का, जिनमें लाला लाच्पत राये, विपिन चंदरपाल, लोकमान बाल गंगादर तिलक, अरविंद भोष, भगत सिंग, उदम सिंग, चंदरशेकर आजाद, सुभाष चंदरबोस, आशवाकुला, रामपरसाद, बिस्मिल, ये सब क्र दूसरा वर्ग था नेताओं का, जो ये कहता था कि ना आजादी चाहिए, ना स्वतंतरता चाहिए, हमको तो अंग्रेजों की साटगाट करके सरकार चाहिए, ना आजादी चाहिए, ना स्वतंतरता चाहिए, अंग्रेजों के साथ कुछ दोस्ती हो जाए, एक खराब शब् बन जाए अंग्रेजों के साथ, गवर्मेंट हो जाए हमारी, एक नेताओं का वर्ग ऐसा भी था, जिसके नेता थे पंडित मोतिलाल नहरू, जिसके नेता थे फिरोशाह मेता, जिसके नेता थे सुरेनाग बेनर जी, जिसके नेता थे सुरेनासन, ये नेताओं का एक वर्ग जो ये कहता था अंग्रेजों से गट जोड करके किसी तरह भारत में एक ऐसी सरकार बने जिसमें पंडित मोतिला नहरू और उनके साहयोगी मंत्री हो जाएं और अंग्रेजों का प्रधान मंत्री रहे यह उसके नीचे मंत्री रहे बस देश में चलता रहे आज़ादी की क्या मतलब स्वतंतरता का क्या मतलब तो एक वर्ग था ऐसे नेताओं का जो अंग्रेजों से गट जोड करके सरकार बनाना चाहता था और एक वर्ग था ऐसे नेताओं का जो संपूर आज़ादी और स्वतंतरता लाना चाहता था दुर्भा की क्या हुआ जब ये देश आजाद हुआ तो जिस नेता के हाथ में ये कमान गई या जिन नेताओं के समूओं के हाथ में देश की आजादी की कमान गई वो वही थे जो अंग्रेजों के साथ मिलकर किसी तरह देश में सत्ता और गड़ जोड करना चाहते थे विदेशी हो गई क्योंकि हम गुलाम थे आजादी आई तो भाशा स्वदेशी होनी चाहिए वो नहीं हो पाई हमारी भूशा विदेशी हो गई थी जो आजादी के पहले थी हमारी भूशा स्वदेशी होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई हमारा भूजन विदेशी हो गया था अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों के बाद हमारा भोजन स्वदेशी होना चाहिए था वो नहीं हो पाया हमारा भजन विदेशी हो गया था अंग्रेजों के जमाने में वो भजन स्वदेशी होना चाहिए था वो भी नहीं हो पाया न भाशा बदली, न भूशा बदली, न भोजन बदला, न भजन बदला, और तो और भेशज हमारी अवशधी, जो पूरी स्वदेशी होनी चाहिए थी आयुरवेद आधारे, वो पूरी की पूरी अंग्रेजियत आधारे तेलो पेती में चला गया, आज़ादी के बाद बद बदला क्या? एक ही बदली माउंट बेटेन की जगह पंड़ि जवारला नेरू माउंट बेटेन की जगे उनके मंतरी मंदल के एकस वाई-जड और कुछ नहीं बदला इस देश में सबका सब वैसे का वैसा ही रहा हमारे देश में सम्मिधान सवा बनाई गई सम्विधान सभा में बारवर नहीं बहस हुई भाषा के सवाल पर, लेकिन उस मामले को पीछे अटकाह लटकाए गया, बारवर नहीं बहस हुई कि अंग्रेजों का कोई प्रतीक हमें नहीं रखना है। इस देश में उसको ऐसे ही लटका के छोड़ दिया गया, सारी की सारी सम्मिधान सभा की बहस बेकार हो गई जब 1935 के Government of India Act को भारत का सम्मिधान बना दिया हमारे देश के लोगों बहुत दुख और अफसोस होता है Government of India Act अंग्रेजों ने बनाया था भारत को एक हजार साल गिलाम बना कर भारत पर साशन करने के लिए वो हमारे देश का सम्मिधान बन गया Government of India Act का कॉमा फुल स्टॉप और भारत के सम्मिधान का कॉमा फुल स्टॉप आप मिला लीजे कोई अंतर नहीं है उसमें और जब यह बात उठी तो यह कहा गया जल्दी है जल्दी है जल्दी है भारत का नया सम्मिधान नहीं बन सकता तो थोड़ा Government of India Act ले लिया फिर अमरीका के सम्मिधान से कनेड़ा के सम्मिधान से ब्रिटेन के सम्मिधान से यहां से वहां से वो कटिंग पेस्टिंग होती है ना जैसे PhDs किया जाते है ना हमारे देश में दस किताबे एकटी कर ली फिर उसमें से एक 11 चप गई वैसे ही दुनिया बरकी 10 किताबे एकटी हो गई एक 11 हमारी बन गई भारत का सम्मिधान जिसका सबसे बड़ा जूट है वो वाक्य जिसमें कहा गया है हम भारत के लोग इस सम्मिधान को आत्मार्पित करते कब किया थ कोई बताते हैं मुझे भारत के लोगों ने उसको आत्मार्पित सम्मिधान सबा के कुछ नेताओं ने उसको आत्मार्पित कर लिया तो भारत के लोगों ने आत्मार्पित कर लिया यह कैसे कह सकते हैं कभी रिफरेंडम करा के देख ले इस देश में कब किया था हमने आत्म पर पितु सम्मेदान कानून अंग्रेजों ने बनाए 34,735 इंदुस्तान को गुलाम बनाने के लिए सारे के सारे कानून बिना कौमा फुल स्टॉप के आज भी चल रहे हैं उस कानून के आधार पर हम भारत की नागरिख ता पाते हैं या नागरिखола हो पाते हैं पानुन वैसे ही है भाशा वैसी है सिक्षा पूरी की पूरी जो अंग्रेट छोड़कर गए थे वही की वही है स्वास्त व्यवस्था चिकित्सा व्यवस्था जो अंग्रेट छोड़कर गए थे वही की वही है हमारे देश की एक भी व्यवस्था नहीं बदली है सिवाए एक नाम बिदलने के कि जहाँ पहलेум माउंट बिदन का नाम होता था, करजन का नाम होता था लिलिडगो का नाम होता था, वोरें एस्रिंग्स का नाम था, ख्लाइब का नाम था, वहाँपर अव हमारे हिंदुस्तान के कुछ देशी नाम आ गया है व्यवस्था सब की सब वही है और तो और मैं आपको एक शर्म की बात पता रहा हूँ आजादी मिल्ले के पचास साल बात तक हिंदुस्तान की संसर में बजट शाम को पेस होता था शाम को पांच बज़े आजादी मिल्ले के पचास साल बात था क्यों जब हमारी संसद में शाम के पांच बज़ते हैं तो लंडन की संसद में सवेरे के साड़े ग्यारे बज़ते हैं बिटिश संसद में सवेरे साड़े ग्यारे बज़ते किसी को सुनना हो बज़त तो अंग्रेज सुन सके, इसके लिए आजादी मिल्ले के 50 साल बात तक सन 1997 तक बजट शाम को पाँच बज़े आता रहा, इतनी गुलामी में ये देश रहा है, इतनी गुलामी, अंग्रेजों ने बंदे मातरम को बेंद कर दिया था हमारे देश में, आजादी मिल्ले के 50 साल तक हमारे देश की संसतने पंदे मातरम नहीं गाया जा सका, ये शरम की बाते हैं हम सब के लिए, तो इसलिए हमारा मानना है, कम से कम मेरा तो मानना है, आजादी आई नहीं है, स्वतंतरता मिली नहीं है, सत्ता का हस्तान तरन हो गया, गोरे अंग्रेज चले गए, काले इसलिए ना किसानों की हालत सुधरती है, ना मजदूरों की हालत सुधरती है, ना गरीबों की हालत सुधरती है, ना मजलूमों की हालत सुधरती है, क्योंकि ये विवस्था जो आज चल रही है, ये तो अंग्रेजों ने बनाई थे लूट के लिए, खसोट के लिए, बरब को और लाखों करोरो रूपिया लंदन लेके जाते थे एक अंग्रेज का जानकरी दे के मैं खतम कर रहा हूं रॉबर्ट क्लाइब नाम का एक अंग्रेज था हिंदुस्तान आया बंगाल का राजा बन गया गवर्नर हो गया लूटने शुरू किया उसने कलकत्ता नाम के शहर क लूटने के बाद सारा माल लेके लंदन गया ब्रिटिश पार्लिमेंट में उसकी शिकायत हो गई कई लोगों ने उसकी शिकायत की कि इसने बहुत अत्याचार किये भारत में और लूट मचाई है तो उसके खिलाफ मुकदमा चला वो अंग्रेजों का पहला और आखरी अध भारत से लाने के लिए पानी के मुझे 900 जहाज लगे 900 शिप्स भरके मैं सोना चांदी हीरा जवारत कलकत्ता से लूट कर लाया तो फिर एक अंग्रेज पूछता इसका वेल्यों बताओ तो कहता रफली 1000 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड एक अंग्रेज इतना लूट के ले ग 80,000 करोई रुपएं पिछले साथ साल में लूटा है और सुट से लेंग की बैंकों में जमा कर रखा है आप बताइए इन में और अंग्रेजों में क्या सरक है तो इसलिए इन काले अंग्रेजों के खिलाफ ऐसी ही लड़ाई लड़नी पड़ेगी जो गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़नी पड़ी थी इन काले अंग्रेजों को हिंदुस्तान से ऐसे ही भगाना पड़ेगा, जैसे कभी अंग्रेजों को भगाना पड़ा था, और इस व्यवस्थाओं को खत्म कर देना पड़ेगा, जो अंग्रेज हमारे याँ छोड़ कर चले गए है, हमारी पूरी की पूरी करशी व्यवस्था और कृशी नीती अंग्रेजों की है वानिज जब्यवस्ता वानिज नीती अंग्रेजों की है टेक्सेशन का सारा सिस्टम अंग्रेजों का है एजुकेशन पूरा अंग्रेजों का है सिलेबस पूरा अंग्रेजों का है और तो और सब्जेक्ट नहीं मदल पाये हम आजादी के साख साल में एंत्रोपोलोजी अन्रेज पढ़ाया करते थे गुलाम लोगों के अध्यान के लिए वो आज मी पढ़ाया जा रहा है इस देश में तो बहुत शर्म है हम सब को अपने आप पर और अफसोस है इसलिए हमें स्वदेशी की बात स्वावलमन की बात फिर कहनी पड़ रही है आजादी के 62 साल में और एक अधूरी लड़ाई जो छूट गई 1947 पंद्र अगस्त में वो अधूरी लड़ाई को हमें पूरा करना है स्वतंत्रता हमें लानी है स्वराज की स्थापन हमें करनी है स्वदेशी को लाना है स्वराज और स्वदेशी को लाकर ऐसा एक पंद्र बनाना है जो सुजलाम सुफलाम भारत का प्रतीग बने ये बोलकर आप सभी का आभार बहुत देने होगा